सिद्धात अगर जिले में आयूजित पांच दिवशी शिद्धात अगर महोशो का उत्रप्रदेश के आयूज खास सुरच्छा यो आउशदी मंत्री दया संकर मिस्वा ने फीता काट कर शुवारम किया सिद्धात अगर जिले का यह महोशो आज 28 जनौरी से शुरू होकर एक फरोरी को खतम होगा इस महोशो में देश की नामी गिरामी हस्तियां और कला का हिस्सा लेते हैं महोशो का सुवारम करने के बाद मंत्री दया संकर मिस्वा ने मीडिया से बाद करते हुए का कि सिदात अगर जिले में महोशो का आयोजन बहुत ही भब रूप में होरा इसके लिए सरकार दोरा बहुत ही कम बजट निर्धारित है यहां की भबेता को देखकर वह मुख मंत्री योगी आधितनाच से इस महोशो के लिए और अधिक धन्रास्य उपलब्द कराने की बात कहेंगे उन्होंने कहा कि वह आईउस विभाग के मंत्री है आईउस दुनिया की सबसे पुरानी उपचार की और शदी की पदती है इसको पुरावा देनी के लिए मोधी सरकार पूरी तरह कटिवर्द है उन्होंने कहा कि सरकार की कोशिश है कि धीरे धीरे आयूस परदती की दवाओं को जादा से जादा लोगों के बीच पहुचाया जाए इसके लिए योगी और मोधी सरकार बहुत ही बढ़ियां अस्तर पर काम कर रही है उन्होंने कहा कि सिधात नगर जिले में पैटन की जो संभावनाई है उसको देखते भी लगातार पैटन के छेतर में भी कार किया जाराज जिसका नतीजा भी अब देखने को मिल रहा है पास दिवसी इस महोशों के उध्रहाट नवश्र प्रहस्तारी सांसा जग्दमिका पाल विधायक बिने बर्मा श्यामधनी राही सहीद जिले के अन्य विधायक भी मौज़ोद रहे पहाने का हर सम्मोफ्यास करेंगे तो कि आरुजन की कहराई कहली जी आरुजन के पूरियत रूप को देखते हुए निश्यति आपका यह जो यहां का बज़च जो होगा आए निश्यति जो कमिया है इस जिले की वो पूरा करना मेरी साथ मिखता है चुकि आचार सहीटा लागो है कोई ऐसी गोशना में नहीं कर सकता लेकिन मैं जो भी यहां के जन प्रतिदियों के द्वारा सबसे मेरे रिष्टे है बानी सांसाथ जी से विडाय कड़ों से जो भी यहां कमिया है उस विदा को लेकर चुकि बानी इस जो द्वान पुद्ध की और जो हमारे आईश मंत्राले में एक सुवा रिक्पा एक विदा है जो आसे 2700 वर्सों पुरूर अपने महत्मा गौतम बुद्ध के द्वारा ही शुरू की गई जो पूरे देश की परवती अंचलों में प्रचलीता चाहे वो जम्मो कश्पी हो चाहे वो हमाचल की स्थाहो लिस्ति घाटी हो चाहे प्रवत्धर राजी हो निशिती आयूस में इस सारी विदाओं को आगे बढ़ाने के लिए मेरे तरब से अंत्रपलेश सब्सक्राइब अभी तक सड़कों का बादा बाज बया रहा था तो बढ़िया सड़के दिखी तो उस्ता स्ट्रक्चर है किसी भी दुनिया के दूसरे देशों का परटर जिस तक उसकी विदाए नहीं पढ़ेंगी तो निशिती जिस तरीके से दिन और रात काम यहां होग मुझके लगता है कि आने वाला दिन परेटन के लिहां से जीले के लिए बहुत अच्छा है कि सिद्धार्दगर जन्पद है और सिद्धार्दगर महोसो इस जन्पद के पहचान बन चुका है कपिलबस्त महोसो वो परंपरा का ही निर्वहन है हम लोगों ने इस बार सोचा है कि अभी सिद्धार्दगर महोसो है एक कुछ महीनों के बाद मई में प्लैन कर रहे हैं कि एक कपिलबस्त महोसो मनाएं जिसमें राष्टी नहीं अंतर राष्टी अस्तर के देशों को लोगों को बुलाये जाए और एंबेश्डर्स हों बुद्धिष्ट हों गौद धर् भाने पर यह सिद्धार्दगर अपने महोसो की स्रंकला को आगे बढाने का काम करें है। जनता से यह पहचान बन चुकी है सिद्धार्दगर का महुसो यह कपिल बस महुसों में जो उक्सा है पहले दिन ही आपने देखा आज द्यासेकर द्यालू जी उधवाटन में आए हमारे विधायक स्याम जी आही जी थे बिनाय वर्मा थे धुर्वति पार्टी जी थे संक्या में लोग सुबर दस बजी आ गए रात को तो साम को दो में उधवाटन होना था तो यह लोगों का अपना महुसो है लोग इसमें उस्साह से भाग लेके हैं और यह सांती अहिंसा करूना मंता का संदेश देता है इससे जिले में एक लोगों में प्रिगत करने का बहत पचास स्टान इसी जनपत के 50 किसानों ने पॉर्मर अर्गनाइजिसन बनाके लगाया इससे साफ है कि अब काला नमक की पैदावार बढ़ रही है वो काला नमक किसान पैकिजिन कर रहा है बाहर बेंच रहा है तो इस जनपत का किसान आने वाले दिनों में हर्याना पज्ज किसान कि पैदाव अर्गनाइजिसन दे आने में है यह है यह है पेजर साफ है थ।